नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। 2021 इस साल का शुभारंभ हो चुका है, तो BCN NEWS की ओर से सभी दर्शकों को नए साल की ढेरों शुभकामनाएं। इसी के साथ बढ़ते हैं खबरों की ओर। छतरपुर में एक किसान ने बिजली विभाग की प्रताड़ना के चलते फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। घटना मातोगुवा थाना क्षेत्र की है, जहां मुनेंद्र राजपूत ने अपने खेत के पेड़ों पर फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। मृतक किसान ने चार पेज का सुसाइड नोट पीएम मोदी को लिखा है, जिसमें उसने बिजली विभाग की व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं और बिजली विभाग द्वारा उसके चक्के के सतासी हजार के बिजली बिल बकाया को विभाग द्वारा मोटरसाइकिल सहित चक्की कुर्क करने की बात लिखी है। इस सुसाइड नोट में बिजली विभाग के बकाया उसकी मौत के बाद शरीर के अंग बेचकर चुका देने की बात लिखी है। मृतक के परिजनों का आरोप है कि बिजली विभाग ने अपने बकाया वसूली के लिए उसके भाई की गांव में प्रताड़ित किया और उसकी बेइज्जती की, जिसकी वजह से उसका भाई सदमे में था, जिसकी वजह से उसने फांसी लगाकर जान दे दी। पुलिस ने इस मामले में मर्ग कायम कर जांच शुरू कर दी है।
मातगुवां थाना अंतर्गत एक मुनेंद्र हैं जिन्होंने आत्महत्या की थी। इसमें तुरंत मर्ग कायमी कर विवेचना आगे बढ़ाई गई है। ये जानकारी में है कि अलग अलग बिंदुओं पर इसमें समीक्षा की जानी है और जैसा कि बिजली विभाग वाला आप बता रहे हैं, इसमें जो संबंधित दस्तावेज हैं उनको प्राप्त करके आगे की कार्रवाई की जाएगी।
छतरपुर से राजेंद्र सिंह की रिपोर्ट, BCN NEWS nagpur. प्रदेश की खबरों में इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।